हाकीम सहाब पहले कॉलर जुर गहें बात कर लेते हैं जी नमस्कार स्वागत है सीमा आपका जी जी अधाब जी अधाब जी मैं दिल्ली से बुल गही हूं मेरा नाज मेरा मेरी उम्र अप तो 52 साल हो गही लेकिन 10 साल हो गहे गहूं से अलर्जी है गहूं से अलर्जी और कुछ बताना चाहेंगे गहूं अगर पेट में चला जाता है तो बजन नी पढ़ता खून पानी नी बढ़ता ने ये बताईए क्या होता है आपको गहूं खाने से उल्टी होती है गहूं खाने से बजन नी बढ़ रहा मेरा कितना और भूख कम लगती है गहूं खा लिया तो पूरे दिन एक ही बारे खाना कहूंगी दुबारा भूंग लगती नहीं ठीक है ठीक है तो देकि बहुत आस जानते हैं, अलोवीरा सबी जानते हैं तकरीबन इंडिया में तो और इसका सिर्का मिलता है, सिर्का वेनेगर को कहते हैं, तो अलोवीरा का सिर्का एक या दो चमच अपनी सबजी में, जो सालन आप सबजी लेते हैं, उसमें मिला लिया करिए, सबजी भी जायकिदार हो जाए एकदम हाजमा बड़ा दूरस रहेगा या पानी में मिलाकर भी पी सकते एक या दो चम्मच एक गिलास पानी मिलाकर पी लें तो भी अच्छा है जैसा आपको आसानी हो आप शुरू करें आज से शुरू करेंगे तो मुझे अमीद है आज से ही आपको फाइदा महसूस होना च लगती है सब आपका बहतर हो जाएगा यानि कि आपका शरीर जो है वो चुस्त अंद्रूस्त हो जाएगा आपको भूग भी अच्छे से लगेगी टाइम से लगेगी लेकिन आपको उपचार अपनाने होंगे जो अभी आपको यहां पर हकीम सहाब ने बताए हैं अपना की लेते हैं नेक्स्कॉलर से जी नमस्कार स्वागत है आपका हालो हाँ टीवी का वॉल्यूम कम कीजिये पहले तो आप सवाल कीजिये और नाम बताई अपना अगंगा रतन के पार्थी जी सवाल कीजिये अपने पूरे शरीर में है या गर्धन में हैं हाथ में है अजा पूर शरी उनका काम न करता है हाथ परक नगीह करते हैं पत्रकॉल ठीक ग अज़िए इस उमर में कुछ लोगों को ये बीमारी हो जाती है पारकिंसन की और ऐसे लोगों को मूं की डाल की बनी हुई सबजी या कुछ भी हलवा और खिच्री तरह तरह से बनती हैं मूं की डाल बहुत तरह से बनती है इन्हें खुब कसरस से किराई है और एक नस्खा में बतायता हूँ, वो आप इस्तमाल करिए देखिए, ब्रहमी बूटी, नाम लिख लीजे आप, बहुत मशूर बूटी है ब्रहमी बूटी, 100 ग्राम ले लीजे, और हल्दी 50 ग्राम ब्रहमी बूटी 100 ग्राम, हल्दी 50 ग्राम, और धनिया 100 ग्राम, आवला 100 ग्राम और गॉन मौरिंगा 100 ग्राम, इनको खूब बारीक पाउडर बनाएं मौरिंगा का गॉन थोड़ा नकली भी मिलता है, जरा समल के ले न, इसको पाउडर बनाके एक ग्राम सुबा, एक ग्राम शाम, खाने के बाद सादे पानी से खिलाना शुरू करें, मुझे अमीद है इनको फाइदा होना मुम्किन है जी, नेक्स्ट कॉलर है, सुभाज के हमारे साथ, स्वागत है आपका सुभाज क्या बोल लें, नहीं समझ मारे है, क्या उमर है आपकी? अलो, जी जी, और कुछ तो नहीं बताना, चीक है, मैं समझ गया आपका स्वाज, आदि कि इस उमर में गैस की प्राबलम कोई बड़ा रोग नहीं है, लेकिन अगर हम इसका सही इलाज ना करें तो ये बड़ा रोग बन सकता है, क्योंकि बीमारियां जो है, पेट से ही शुरू होती है, पेट बीमारियों की जन्नी है, तो देखिए, एक तो गरम पानी पिया करिए, दिन में पांच बार, आज से ही शुरू करें, और आज से ही फाइदा देखें, ये भी एक इलाज है, बगहर दवा का, पांच बार, गरमा गरम ठीक तो यह रजाज है, और अगर उससे भी आपको कम फायदा लगे, तो दीखिए बहोट आसान इलाज है, आपके किचन में जो धनिया है, धनिया लीजे, सौफ लीजे, सौट लीजे, अजवाइन लीजे, धनिया, सौफ, सौट, अजवाइन, जीरा, दनिया, सौफ, सौट, अजवायन, जीरा और गौन मौरिंगा गौन मौरिंगा बाहर से लेना पड़ेगा असली वाला लेना ये बहुत कीमती दवा है पाउडर बनाई है इसका और एक छोटा चाय का चमज सुबा शाम खाने से पहले ले तो बहुत जादा फायदा है बाद में भी ले सकते हैं पानी का पैदल चड़ा करिए इससे आपको फायदा मौकिन है नेक्स्ट कॉलर है सुर्भी पटना से हमारे साथ स्वागत है सुर्भी आपका हान जी बोलिए मेरे उम्मों 19 साला हैма मैरे पाता का यह चिप भी सुचष 17 एरा कैदल मियर अर उनके एक हाथ में बहुत जन्दनार रहती है मेरे ऐक शरीर के रंग नहीं है मेर शारे के ना 같이 कुछ और स्कंधे के नीजे का कुछ और ऐसे और मेरे माम्मी कौ नीज नाहीं आरा है किती प्यारी बच्ची है माशाणला इनके सवाल याद रख पहले आपके पापा से शुरू करते हैं देखिए मौंडे में दर्द है तो यह अगर आपके पापा देख रहे तो यह देखिए मौंडे यहीं पर रहे यह निए उटने चाहिए गर्दन जाये ऐसे ऐसे अपने पा ले एक तो यह एक यह एक यह एक यह ऐसे दो-चार मिनट यह भी करना है पूरे दिन में और मुझे उम्मीद है कि इसी से फाइदा हो जाएगा उनको दस दिन बाद और अगर फिर भी नहों तो आप गौंद सियाह एक काला गौंद आता है गौंद सियाह बोलते हैं उसे कड होता है महंगा होता है और नकली भी बहुत मिलता है तो यह 100 ग्राम खरीद लें आदा ग्राम सुबा आदा ग्राम शाम दें और यह 100 ग्राम गौंद खत्म होने से पहले आपके पापा को फाइदा होना मुम्किन है मम्मी को रोज आना रात के समय अलोवीरा तो आप जानते हैं अलोवीरा का सिर्का दो या तीन छोटे चाय के चमच पानी में मिला के या उनके सब्जी सालन में मिला दिया करें अलोवीरा का सिर्का यानि वेनेगर तो जिस दिन से शुरू करेंगे मम्मी को तो उसी दिन से फाइदा शुरू हो जाएगा और आप बहुत खुश हो जाएंगे आपके रंग के लिए मैं एक दवा बताता हूँ और वो यह है कि अलसी तीन सो ग्राम अलसी आपकी मम्मी जानती होंगी अगर आप नी जानते अलसी लीजे साफसुफ कीजे तीन सो ग्राम और हलका सा भून लीजे फिर इसका पाडर बना दीजे अपने पास रखिए और अलसी तीन सो ग्राम और सो ग्राम गौन मौरिंगा इसमें मिलाइए और आदे से एक चमच दिन में दो बार खाईए पानी के साथ खाएं पतली सी हैं तो दूद के साथ खाएं एल्दी हैं तो पानी के साथ खाएं मुझे अमीद है आपको भी फायदा होना मूपिन है नेक् मेरी मिस्स क्रीमर है एक प्रॉक्स 45 के असपास जी तो इन्हें हाथों के तल्वों में पैरों के तल्वों में काफी पें था वी पांचे मेने पहले तो उन्हें प्रिटमेट लिया और तो दवाई खिलाते रहे उनको लेकिन उसमें कुछ खास रिलीफ मिला रही है ठीक है तो दर्शों में पैस करा है तो उसमें कर रूमोटाइट अफैटिस निखला था रूमोटाइट अफैटिस और यूरिक एसिट आयता 7.8 तो इनका टीक्मेंट चल रहा है 50% के करीब अराम है लेकिन हम जैसे एक कोजिशन पे आकि जहें आराम रूप गया हो जैसे महला दिस्टर्स से उटके पैर स्टाइटिंग में रखती है तो बड़ी प्रॉलम होती है पहले तरस फंदा मिनट सक उजह इनको कमर में भी तकलीफ होगी तकलीफ हुगी कमर में पैरों के तलों में आप यह की पैरों की फिंगर में आराम आ गया है लेकिन जैसे एडी वेगरा अच्छा पिंड्लियों में और थाइज में कुछ तकलीफ है नहीं जोड़ा साइज में बिल्कुल नहीं है ठीक है ठीक है अच्छा सा निस्खा है और वो यह है कि यह थोड़ा फाइदा करेंगा दो तीन महीने में पूरी तरह लेकिन जो फाइदा करेंगा तो फाइदा ही करेंगा और जो यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है और कोई भी वज़ा है तो उसको निकाल देता है यूरी कैसीड हमारी किड्नी के जो सिस्टम है वो खराब होने से बढ़ता है वो ज्यादा यूरी कैसीड रोक रहती है किड्नी की जिम्मदारी है कि वो जरुरत के मताबिक चीजों को रोके बाकी को निकाल दे पेशाप के जर लें 400 ग्राम सस्ती आती और उसको साफ सूफ करके हलका सा भून कर पॉडर बना सकते या चबा के ख़ा सकते चार सु ग्राम अलशी और 100 ग्राम गौन्द सिया एक कौन्द है मुश्किल से मिलता असली लेना असली के बड़ जरूरी है लेना सो गिराम काला गौन इसमें मिलाकर पाउडर बनाकर रखें और देखिए एक गिराम सुबा एक गिराम शाम खाना है एक बड़ा कैपसूल की बरावर आठ दिन के बाद फाइदा शुरू होगा शायद दो चाह दिन पहले दो चाह दिन बाद भी हो सकता है ले जबेरा तजल्बा है आप इसको इस्तमाल कर सकते हैं नेक्स्ट कॉलर है अंजुना MP से हमारे साथ स्वागत है अंजुना आपका हाँ नमस्कार हाकिन साब आदा अवादा बंजिना जी हाँ मैं आपका आप प्रेकर करना चाहेंगी और क्योंकि आज मैं स्वास्थू तो आपकी दवाई से टीक एर और मैंने घर में बनाई थी सुरेज अशुगंदा वाली अलसी डक्टर जब क्या है मेरे को टीवी हो गय तो कोई भी कोड़िया सा अरहे हो जी मै पाली आवाद आरी अवादा और मेरे को टीवी भी हो गया था हाने हडी वाल टीवी और कमर सिल्प इसक का विसाथ मैं ता कोई बी डॉक्टर नहीं पकड़ पारा से में बां भे भी अन्बढ़ भी गई इंदौर भी गई जब तो कि एक डोक्टर ने फिर फकर लिया कि इनको टी डीवी गुत एक साल इलाज चला लेकिन ही मेरे कमर दर्द्री थीक नहीं हुआ और फिर रहें आप अपर हम रुंग ने तैसे ही जिंदी का थो मैं लेटा आपका ढ़न भी धर आप में और मैं खुद दवाई बना के कहीं लोगों को बाच चुकी हूँ और सबसे कहती हूँ तो डक्टर साफ लेकिन मैं जही चाहूंगी कि आपकी तारीफ के लिए मेरे पास सब्द नहीं है और जितने भी सब्दें वो कम पड़ जाएंगे मैं चाहूंगी कि हर मां के पास आप ज अने बीटा मिले अजी आपकी महबद दक्टर साफ एक और बात मैं जह चाहूंगी कि इस बात को मैंने इसलिए डिटेल से सब को बताया है कि कोई कभी हमत ना आ रहे और आपको ही देखते रहे मैंने बस कुछ भी नहीं किया आप ही आपकी बात मानी है आज तरी बस को महीं ने खाएंगे तो और मैं नहीं पुरा काम कर लेती हूं अब मैं और सब कुछ अच्छा है लेकिन बस सरीर थोड़ा भारी रहता है और आप से आज हमें पास हो गई तो हमें ऐसा लगजा कि एक जिन्दीगी साहर ठक हो गई मेरी है अदिखिए दरसल आप बहुत मेरी मा हैं तो मेरे लिए ये बहुत बड़े गर्व की बात है क्योंकि मेरी मा तो है नहीं और ये जो फाइदा दिया ये आपको उपर वाले ने दिया मेरा काम ये है कि जो मेरे एक्सपिरियंस तजर्बात हैं मैं आप लोगों से शेयर करता हूं और मेरे साथ आप जैसी कि इतनी महिलाएं जुड़ी हुई हैं लाकों की तादाद में जो डाइरियां लिखती हैं और फाइदा उठाती हैं और फिर अपनी तरफ से लोगों को दवाईएं बनाके फ्री में बाटते हैं तो ये मेरा काम है सेवा का हिदमत का काम है आप भी मेरे साथ जुड़ गई तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और मुझे इतनी खुशी हो रही है आपका फीड़बेक देने से हाँ ये टी केर दवा आप लेते हैं ये किसी कमर में दर्द अगर किसी सूरत नहीं जाता है तो इसको इस्तमाल कर सकते हैं आपने बताया तो लोग और ज़्यादा बहुरशा करेंगए और इसका तकलीफ वाले लोग़ों को बताना ही सेवा है कि इस से आपको फाइदा होता है और आपने जो दवा बंगाई है उसे इस्तमाल करें पाँच किलास रोज़ाना गरम पान यह आप इससे आपको परेज करना है इससे बचना है और लोगों को बचाना है मुझे अमीद है कि आपका शरीर हलका भी हो जाएगा पिलकुल अंजना जी बहुत बहुत शुक्रिया कायरकरम में कॉल करके अपनी फीडवेक हमें बताने के लिए क्योंकि आपको इत्ती बड़ी बिमारी थी टीवी की प्रॉब्लम आपको थी लेकिन अब आपको देखे कितना जादा राहत मिल गया है बहुत बहुत शुक्रिया आपका दर्श को देखिए आप लोग भी ऐसे ही लाव उठा सकते हैं क्योंकि जब आप लोग यूनाली पदिती से जुड़ते हैं आरवेज से जुड़ते हैं देसी नुस्के आप लोग जानते हैं हकीम सहाब से तो समझ लीजे इस बात को कि